Hi guys, welcome to OLIVEBOARD। मैं सौरभ आप सभी लोगों का क्वांट फैकल्टी। गाइस आज की ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है उन कैंडिडेट्स के लिए जो SSC CGL 2022 की तैयारी कर रहे हैं। आज अपन पूरा मैथ्स के बारे में बात करेंगे कि मैथ्स का कंप्लीट सिलेबस है क्या, कौन-कौन से चैप्टर का वेटेज कितना है और कौन सा चैप्टर इंपॉर्टेंट है, ठीक है, कैसे आपको इनकी तैयारी करनी है, कौन से चैप्टर को कितना समय देना है, सारी चीज़ों पे बात करेंगे, कैसे आपको प्रिपरेशन अपनी करनी चाहिए ताकि आप मैथ्स में एक बेहतरीन स्कोर ले सकें प्री और मेंस दोनों एग्जाम में, टीयर 1 और टीयर 2 दोनों एग्जाम में आप कैसे धांसू स्कोर मैथ्स में कर सकते हैं। तो कंप्लीट सिलेबस पे अपने यहाँ पे डिस्कशन है पूरा चैप्टर वाइज। अगर हम बात करें, छोटी-छोटी चीज़ें पहले जान लेते हैं, तो आप सभी को पता है कि टीयर 1 का एग्जाम आपका जो है SSC CGL का वो 4 पार्ट में होता है, जहाँ पे आपकी रीजनिंग, मैथ्स और जनरल इंग्लिश और आपका जनरल अवेयरनेस आता है। सभी के 25-25 सवाल आपके पेपर में आया करते हैं और हर क्वेश्चन 2 नंबर का होता है, यानी हर सेक्शन आपका 50 नंबर का होता है और 60 मिनट का टोटल आपको टाइम मिलता है, यानी 1 घंटे का आपको समय मिलता है पूरा पेपर कंप्लीट करने के लिए। बाकी SSC CGL का ओवरऑल एग्जाम टीयर 1 होता है, टीयर 2 होता है, टीयर 3 पेपर होता है जो डिस्क्रिप्टिव होता है, टीयर 4 आपका कॉमन प्रोफिशिएंसी टेस्ट होता है और आपका डाटा एंट्री स्पीड टेस्ट आपका होता है, डेस्ट जिसे अपन कहते हैं। तो ये 4 टीयर में आपका एग्जाम होता है, जिसमें tier 4 qualifying in nature होता है और इन तीनों से आपकी मेरिट बना करती है, ठीक है। ये तीन आपके मेन है, 700 में आपकी आउट ऑफ 700 आपकी मेरिट बना करती है SSC CGL में। तीनों एग्जाम के नंबर जुड़ते हैं, tier 4 qualifying in nature है, ठीक है। तो टीयर 1 में भी अगर आप देखें तो मैथ्स के 25 सवाल रहते हैं, तो कौन सा चैप्टर आपका टीयर 1 के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और कौन सा चैप्टर टीयर 2 के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सारी चीज़ों पे बात करेंगे। जो टीयर 2 का एग्जाम पैटर्न है वहाँ पे आपका 4 पेपर होते हैं। स्टैटिस्टिक्स जेएसओ के लिए होता है और फाइनेंस एंड इकोनॉमिक्स जो जनरल स्टडीज़ का पेपर होता है वो डबल एओ के लिए होता है, अगर आप इनकी कट ऑफ पार करते हैं तो। बाकी जो 2 मैंडेटरी पेपर होते हैं वो पेपर 1 होता है और पेपर 2 होता है, यानी कि मेन जो आपको इन दोनों पोस्ट के अलावा के सारी पोस्ट के लिए जो टीयर 2 का एग्जाम देना नेसेसरी है वो है इंग्लिश और क्वांट, जहाँ पे मैथ्स के 100 सवाल होते हैं, 200 नंबर का पेपर होता है, हर क्वेश्चन 2 नंबर का होता है, और इंग्लिश 200 नंबर की होती है जहाँ पे हर क्वेश्चन 1 नंबर का होता है और 200 नंबर की इंग्लिश होती है। दोनों पेपर के लिए 2-2 घंटे का आपको समय दिया जाता है और यहाँ पे मैथ का सबसे ज़्यादा रोल अब यहाँ पे आता है। मैथ्स का चैप्टर वाइज वेटेज, किन चैप्टर को आपको ध्यान से पढ़ना है, ठीक है, ये समझना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, क्योंकि आपको मेन जो यहाँ पे चीज़ ध्यान रखनी है वो यही ध्यान देना है कि प्री में तो 25 सवाल आते हैं, सारे चैप्टर से एक एक दो दो सवाल आ जाते हैं, लेकिन जो मेन है वो है मेंस। मेंस में कौन से चैप्टर से कितने सवाल आते हैं वो ध्यान देना है आपको। यहाँ पे ये टीयर 3 और टीयर 4 एग्जाम पैटर्न दिया हुआ है, आप आराम से स्क्रीन पॉज करके पढ़ सकते हैं कि क्या चीज़ें इनमें होती हैं। डिस्क्रिप्टिव राइटिंग होता है जिसमें एक आपका एसे आता है और एक आपका लेटर या प्रेसिस राइटिंग आ जाता है। 100 मार्क्स का होता है, 50-50 नंबर के दो आपके सवाल होते हैं, 1 घंटे के समय में आपको लिखना पड़ता है, ठीक है। और बाकी स्किल टेस्ट तो आप देख ही सकते हैं, सीपीटी में सीपीटी और डेस्ट हुआ करता है, इसके बारे में मैं ऑलरेडी आपसे बहुत सारी बातें कर चुका हूँ। अब अगर मैं वेटेज की बात करूँ कि टीयर टू एग्जामिनेशन में वेटेज कितना होता है, ठीक है, सारे चैप्टर का, तो टीयर टू से पहले अपन टीयर वन की बात कर लेते हैं। तो मैं अगर बोलूं कि टीयर वन में आपके कितने सवाल आते हैं, अगर मैं टीयर वन के वेटेज की बात करूं तो ज्योमेट्री के जो आपके सवाल होते हैं वो होते हैं तीन से चार सवाल, एल्जेब्रा से आपके दो सवाल निश्चित होते हैं यहाँ से आना, ट्रिग्नोमेट्री से आपके दो सवाल आया करते हैं, सिंप्लीफिकेशन के एक सवाल आता है, हाइट एंड डिस्टेंस का जरूरी नहीं है कि कभी इसका डाउट रहता है, ठीक है, एक भी आ जाता है, कभी कभी नहीं भी आता। मेंसुरेशन से आपके तीन सवाल आया करते हैं, प्रॉफिट लॉस से आपके दो सवाल आया करते हैं, परसेंटेज से आपके सवाल डाटा इंटरप्रिटेशन और परसेंटेज मिला करके एक या दो सवाल आते हैं, एवरेज से एक सवाल रहता है, टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस से आपके दो सवाल यहाँ पे आते हैं, ठीक है। उसी तरह से अगर हम आगे की बात करें तो टाइम एंड वर्क से एक से दो सवाल आपके पेपर में आ जाते हैं, दो से तीन सवाल प्री में आपको कंपाउंड और सिंपल इंटरेस्ट से मिलता है, मिक्सचर एलिगेशन का एक सवाल, रेशियो एंड प्रोपोर्शन के दो से तीन सवाल आपके आते हैं, नंबर सिस्टम से आपके दो से तीन सवाल आपको देखने को मिलते हैं, डाटा इंटरप्रिटेशन के तीन सवाल आपको आएंगे अलग अलग डिफरेंट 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 डीआई के। पार्टनरशिप का कभी-कभी सवाल आता भी है, कभी-कभी नहीं भी आता, और कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का भी कभी-कभी सवाल आता है, कभी-कभी नहीं भी आता। तो ये है आपका लगभग 25 सवालों का डिस्ट्रीब्यूशन कि कौन से चैप्टर से कितने क्वेश्चन आपके प्री में देखने को मिलते हैं। अगर आप इनको जोड़ करके देखोगे तो तीन दो पाँच दो सात एक आठ, आठ तीन ग्यारह, ग्यारह दो तेरह, चौदह पंद्रह दो सत्रह, और इधर भी अगर जोड़ो तो सत्रह तीन बीस दो बाईस चौबीस पच्चीस, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख लीजिएगा, इन्हीं में थोड़ा बहुत वेरिएशन चलता रहता है, ठीक है, आपका इन्हीं में थोड़ा बहुत आपका वेरिएशन चलता रहता है, ठीक है। सभी लोगों को देखेंगे तो एक एक दो दो सवाल यहीं पे कम ज़्यादा होते रहते हैं, ठीक है। कभी कभी मेंसुरेशन से एक दो सवाल आ जाएंगे, है ना, बाकी चैप्टर्स के आपके सवाल घटा दिए जाएंगे। अगर हम पीछे की तरफ चलें, यहाँ पे अगर हम पीछे की तरफ चलें तो आपका यहाँ पे थोड़ा बहुत प्रॉफिट लॉस से, मेंसुरेशन से सवाल कम कर देंगे और ओवरऑल लगभग 25-25 सवाल का ये सेट तैयार कर लेते हैं, ठीक है। तो ये तो तरीका होता है टीयर वन एग्जाम लेने का। तो यहाँ पे टीयर वन की भी अगर बात करें तो इतना वास्ट सिलेबस आपको नहीं पढ़ना होता, ठीक है, छोटी-छोटी चीज़ों का ध्यान रखना होता है, थोड़ा बहुत कैलकुलेशन तेज कर लो, कंसेप्ट पढ़ डालो, लेकिन मेन अब आता है जो आता है वो आता है मेंस का एग्जाम, ठीक है। मेंस का एग्जाम, अब ये आपको समझना जरूरी है कि मेंस में क्या वेटेज है, क्योंकि आप अगर मेंस को फोकस करते हुए अपना चैप्टर पढ़ेंगे और अपना सिलेबस यहाँ पे कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे, तब आप प्री में भी 50 में 50 लाओगे और मेंस में भी 180, 190 नंबर तक ला सकते हो। अगर देखो यहाँ पे कि जैसे ज्योमेट्री 14 से 15 सवाल आपके आते हैं, एल्जेब्रा से 9, ट्रिग्नोमेट्री से 10 सवाल। अगर यहाँ पे देखो तो कितने सवाल हो गए, 33 सवाल तो यहीं पे हो गए भैया, 33 सवाल, 33 क्वेश्चन आउट ऑफ 100, लगभग लगभग 30 से 33 क्वेश्चन कितने तीन चैप्टर से आते हैं। तो सबसे ज्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर कौन से हो गए आपके, मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर आपके कौन से हो गए, ये तीन हो गए। इसके बाद देखो 10 से 12 सवाल आपके मेंसुरेशन से होते हैं, 10 से 12 सवाल आपके मेंसुरेशन से होते हैं, अल्ट्रा इंपॉर्टेंट चैप्टर 10 से 12 सवाल यहाँ से होते हैं। फिर अब देखो सिंप्लीफिकेशन से आपके दो सवाल होते हैं, लेकिन 2021 के मेंस में आया ही नहीं, 2021 के मेंस में एक भी सवाल नहीं आया सिंप्लीफिकेशन से। हाइट एंड डिस्टेंस से एक से दो सवाल आपके आ जाते हैं। प्रॉफिट एंड लॉस बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ये भी आपका एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ये भी मैं इंपॉर्टेंट लिखता जा रहा हूँ जिनको मैं सिलेबस में आपको बहुत फोकस करना है। फिर परसेंटेज से पाँच सवाल, एवरेज से दो सवाल, टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस से चार सवाल। अगर हम आगे बढ़ते हैं, अगर हम आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे अगर आप देखो तो यहाँ पे आपका जो इंपॉर्टेंट है वो है नंबर सिस्टम, कितने सवाल हैं? आठ। डाटा इंटरप्रिटेशन तो कैलकुलेशन बेस्ड चीज़ है। फिर यहाँ पे time and work, C I S I, यहाँ से रेशियो प्रपोर्शन, ये भी इंपॉर्टेंट चैप्टर है जहाँ पे चार चार सवाल आपके मेंस में आते हैं। मिक्सचर एलिगेशन इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। पार्टनरशिप दो ही सवाल रहते हैं, पार्टनरशिप से भी दो सवाल ही आते हैं, कभी-कभी कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री से भी सवाल आ जाते हैं, और ओवरऑल सौ क्वेश्चन आपके आते हैं। तो अगर आप देखो इधर पे देखो, इधर पे देखो जो आपके चैप्टर्स पूछे गए हैं तैंतीस क्वेश्चन ज्योमेट्री, अलजेब्रा, ट्रिग्नोमेट्री, और अगर इसमें चौथा चैप्टर अगर आप मेंसुरेशन यहाँ पे ऐड कर दो ना, मैं यहाँ पे अगर मेंसुरेशन लिख दूं मेरे भाई, तो यहाँ पे मेंसुरेशन के बारह सवाल ऐड कर दो ना, तो तैंतीस बारह पैंतालीस, यहाँ तक अगर घेरा ले लो तो ये तैंतीस प्लस बारह आपके पैंतालीस सवाल सोचो यहीं से आ जाते हैं, सिर्फ पैंतालीस सवाल, चालीस से पैंतालीस सवाल यहीं के आपके रहते हैं, ठीक है। तो ये बहुत बड़ा वेटेज है आज की डेट में। थोड़ा बहुत आप दो चार क्वेश्चन कह सकते हो आगे पीछे, अब हर बार पेपर में यही वेटेज नहीं चलता, एक दो सवाल किसी चैप्टर से ज़्यादा है, किसी चैप्टर से एक दो सवाल कभी कम भी आ जाते हैं, लेकिन ओवरऑल आपका यही रहता है। अगर रेंज देखा जाए तो हंड्रेड में फोर्टी टू फोर्टी फाइव परसेंट यही चार चैप्टर कवर करते हैं। यानी सबसे ज़्यादा फोकस क्या करना है, ज्योमेट्री फोकस करना है आपको, ज्योमेट्री सबसे ज़्यादा पढ़ना है। फिर इसके बाद पढ़ना है क्या, ट्रिग्नोमेट्री, एल्जेब्रा, मेंसुरेशन, इन सबको सबसे ज़्यादा पढ़ो। फिर आप धीरे-धीरे आप अरिथमेटिक मैथ की तरफ आओ, जहां पे आपका डिस्ट्रीब्यूशन ज़्यादा है क्वेश्चंस का, है ना। उसमें भी फिर आपको नंबर सिस्टम तो आप कह सकते हो कि ये आपका अलग ही चैप्टर होता है पूरा, एकदम संख्या पद्धति अलग ही चैप्टर हो गया आपका पंद्रह नंबर पे नंबर सिस्टम, इसको तो पूरा अलग से आपको एक समय देना ही है, फोकस पूरा इसमें होना ही चाहिए नंबर सिस्टम में, जितने भी कॉन्सेप्ट पॉसिबल हैं। बाकी अरिथमेटिक में आप रेशियो मेथड सीखिए, सबसे पहले परसेंटेज, रेशियो एंड प्रोपोर्शन से स्टार्ट करिए, परसेंटेज चैप्टर पढ़िए, फिर रेशियो एंड प्रोपोर्शन पढ़िए, फिर इसके बाद सिंपल और, अ, प्रॉफिट एंड लॉस पढ़िए, प्रॉफिट एंड लॉस के बाद आप वहाँ पे सिंपल और कंपाउंड इंटरेस्ट पढ़िए, टाइम एंड वर्क पढ़िए, मिक्सचर एलिगेशन पढ़िए, है ना। तो इस तरह से आप पढ़ते चले जाएंगे। लेकिन शुरुआत आपको करनी है किससे, मैं अगर आपको बताऊं पढ़ना कैसे, तो सबसे पहले जो आपको चैप्टर पढ़ना है ना वो परसेंटेज पढ़ना है, ठीक है। सबसे पहले अगर आप शुरुआत कर रहे हो, बिगिनर हो, तो सबसे पहले परसेंटेज आपका फर्स्ट चैप्टर होना चाहिए, चाहे आप एडवांस मैथ पढ़ रहे हो चाहे आप अरिथमेटिक पढ़ रहे हो, लेकिन शुरुआत परसेंटेज से करो, पहले परसेंटेज पढ़ो, फिर सेकंड नंबर पे आपको रेशियो प्रपोर्शन पढ़ना है, थर्ड नंबर पे profit and loss, fourth number पे सी I S I, ये अरिथमेटिक का तरीका होना चाहिए। अगर एडवांस मैथ पढ़ रहे हो पहले ज्योमेट्री से शुरुआत करो, ज्योमेट्री के बाद एल्जेब्रा पढ़ो, फिर ट्रिग्नोमेट्री पढ़ो, पहले एल्जेब्रा पढ़ लो फिर ट्रिग्नोमेट्री पढ़ो, ठीक है। एल्जेब्रा से पहले ट्रिग्नोमेट्री मत पढ़ना। और इसके बाद फिर आप धीरे से मेंसुरेशन में घुस जाओ, ठीक है। क्लियर है, ये बातें ध्यान रखिएगा, ऐसे ही आपको पढ़ाई करनी है, ठीक है। और इन चैप्टर का वेटेज देखते हुए इन्हीं चैप्टर में मेहनत करनी है आपको सबसे ज़्यादा, ठीक है। जैसे नंबर सिस्टम हो गया तो नंबर सिस्टम में फैक्टर्स वगैरह पढ़ो, है ना, फैक्टर हो गया आपका, डिविजिबिलिटी फैक्टर्स से बहुत सवाल आते हैं, जैसे डिविजिबिलिटी रूल का कंसेप्ट हो गया, है ना, डिविजिबिलिटी रूल का आपका जो कंसेप्ट हो गया, यहाँ से बार बार आपके सवाल आते हैं, ठीक है। और फैक्टर्स और डिविजिबिलिटी रूल यहाँ पे आपका मेन इंपॉर्टेंट चीज़ यही है, ठीक है। दो ही चीज़ से सबसे ज़्यादा सवाल आते हैं। प्रॉफिट एंड लॉस से आपका जो आ गया तो यहाँ पे डिसऑनेस्ट शॉपकीपर वाला डिस्काउंट जो होता है, डिस्काउंट और डिस्काउंट प्रॉफिट लॉस का ही टॉपिक है, है ना, जिसमें डिसऑनेस्ट शॉपकीपर वगैरह वाले कंसेप्ट होते हैं, है ना। और यहाँ पे आ, बहुत सारे अलग-अलग टाइप्स बनते हैं, ठीक है। यहाँ पे बहुत सारे अलग-अलग आपके टाइप्स बना करते हैं, ऑल टाइप क्वेश्चन आपको आने चाहिए, है ना। पार्टनरशिप इंपॉर्टेंट है, mixture alligation, time speed and distance, ये सारे क्या हैं आपके मैथ्स के सिलेबस हैं। टाइम एंड वर्क में भी अलग-अलग, अलग-अलग टाइप जितने भी हैं ऑल टाइप्स के क्वेश्चंस आपके आने चाहिए, ठीक है। परसेंटेज में भी आपको रेवेन्यू वाले, है ना, जिनमें रेवेन्यू वगैरह जनरेट होता है, ठीक है, जिनमें एक कोई चीज़ कांस्टेंट होती है, वो वाले सवाल आपके इंपॉर्टेंट सवाल होते हैं, ठीक है। आपको यहाँ पे आ, वो भी याद होने चाहिए, फ्रैक्शन वैल्यूज़ आपको याद होनी चाहिए, फ्रैक्शन वैल्यूज़ के ऊपर अपनी मेहनत करिए अच्छे से, है ना। फिर रेशियो एंड प्रोपोर्शन जितने भी टाइप्स के सवाल हैं, एवरेज के जितने टाइप सवाल हैं, सिंपल और कंपाउंड इंटरेस्ट में आपको मेरे से रेशियो मेथड पढ़ना है, रेशियो मेथड आपको आना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, ratio method very important method है, ये आप जब तक नहीं समझोगे तब तक आपको इस चीज़ से महारत हासिल नहीं होगी, ठीक है। उसी तरह से एडवांस मैथ में अलजेब्रा, अलजेब्रा में सबसे important x plus one upon x form होता है। फिर आपकी आइडेंटिटी होती है, जितनी भी आइडेंटिटी होती है, आइडेंटिटी क्यूबिक है ना, क्यूबिक आइडेंटिटी जो होती है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। X plus one upon x form बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री थोड़ा बहुत पढ़िए, क्वाड्रेटिक इक्वेशंस पढ़िए, यहाँ से भी आपके एक से दो क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आ जाते हैं। ट्रायंगल्स तो बहुत इंपॉर्टेंट है, कितने टाइप्स ऑफ ट्रायंगल्स हैं, सेंटर ऑफ ट्रायंगल, इनके टाइप्स है ना, सेंटर कौन कौन से हैं ट्रायंगल्स में, सेंटर्स ऑफ ट्रायंगल, ठीक है। प्रॉपर्टीज आपको पढ़नी चाहिए, ट्रायंगल की प्रॉपर्टीज कितनी होती हैं, ठीक है। फिर सर्कल्स में आपको सब चीज़ें पढ़नी है, ठीक है। टेंजेंट की आपको यहाँ पे टेंजेंट की प्रॉपर्टीज पढ़ पता होनी चाहिए, ठीक है। और इसके बाद साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल की प्रॉपर्टीज पता होनी चाहिए, कॉर्ड्स के बारे में आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें ऑलरेडी आपकी क्लास लाइव चल रही है, है ना, लाइव क्लास आपकी लाइव डेली 11 AM पे चल रही है, ठीक है, डेली मंडे टू सैटरडे, जहाँ पे अभी मैं ज्योमेट्री पढ़ा रहा हूँ, तो मंडे टू सैटरडे आप मेरे साथ ज्योमेट्री की क्लास में ऐड हो सकते हैं रोज सुबह ग्यारह बजे, है ना। रोज सुबह ग्यारह बजे आप मेरे साथ जुड़िए और मैं वहाँ पे ज्योमेट्री अच्छे लेवल में पढ़ा रहा हूँ, थ्योरी प्लस एमसीक्यूज।
यानी कि थ्योरी प्लस आपको वहाँ पे क्वेश्चन प्रैक्टिस रोज सुबह मंडे से मंडे टू सैटरडे आपकी चलती है सर्कल्स की, मतलब ज्योमेट्री चैप्टर की, है ना, जहाँ पे अभी ट्रायंगल्स पढ़ रहे हैं, ठीक है। क्वाड्रिलेटरल के बारे में पढ़ना है, पॉलीगॉन के बारे में पढ़ना है, राइट प्रिज्म। अब देखिए यहाँ से आपका ये आ गया मेंसुरेशन वाला टॉपिक, यहाँ से यहाँ तक मेंसुरेशन में क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है उन सारी चीज़ों पे ध्यान दीजिए कि मेंसुरेशन में क्या इंपॉर्टेंट है। प्रिज्म के बारे में पढ़ना है, प्रिज्म कोन जो हो गया ये क्या हो गया, पिरामिड हो गया, है ना, राइट रेगुलर राइट पिरामिड के बारे में पढ़ना है, हेमिस्फेयर और स्फेयर के बारे में, राइट सर्कुलर सिलेंडर की सारी प्रॉपर्टीज पता होनी चाहिए। फिर आपको ट्रिग्नोमेट्री की जितनी भी एडवांस आइडेंटिटी वगैरह होती हैं वो भी पढ़नी है ना, नॉर्मल के साथ एडवांस आइडेंटिटी भी पढ़नी है आपको, बेसिक आइडेंटिटी भी आनी चाहिए, बेसिक आइडेंटिटी, एडवांस आइडेंटिटी, और पहले अलजेब्रा पढ़ लोगे तो बहुत सारा अलजेब्रा भी आपको हेल्प करेगा ट्रिग्नोमेट्री में। और हाइट एंड डिस्टेंस आपको ट्रिग्नोमेट्री के बाद पढ़ना है, ये भी आपका इजी टॉपिक होता है जहाँ से एक से दो सवाल आप बिल्कुल आराम से हमेशा कर सकते हो, एक से दो क्वेश्चन ये ईजिली इस टॉपिक से आप निपटा सकते हो, ठीक है। तो ये थोड़ा सा आपका मैथ्स का सिलेबस था, ठीक है, क्या चैप्टर इंपॉर्टेंट है, कि इनका वेटेज कितना है। आपको यहाँ से मुझे लगता है कि एक आइडिया मिला होगा कि तैयारी कैसे करनी है, किनको कितना ज़्यादा आपको फोकस करना है किन चैप्टर पे, ठीक है। तो इन सारी बातों का ख्याल रखिएगा। चलिए, और गाइज एक और इंपॉर्टेंट आपको सभी को रिक्वेस्ट है कि OLIVEBOARD का आप लोग मॉक लगाइए। मैं अगर कहूँ तो जो बच्चे SSC CGL टीयर 1 2022 की तैयारी कर रहे हैं तो बेस्ट मॉक है, पूरे बेस्ट मॉक है सारे प्लेटफॉर्म से। मैं as a student, as a आपका भाई बोल रहा हूँ, मैं आप मेरे साथ जुड़िए, मैंने खुद मॉक लगा के देखे हैं और मुझे पता है कि OLIVEBOARD के ये वाले जो मॉक हैं ये बेस्ट मॉक्स हैं, specially for SSC CGL tier 1, ठीक है। तो आप मॉक जरूर लीजिए, आप एलीट पैक ले लीजिए, SSC एलीट पैक एक ऐसा पैक होता है मेरे भाई जहां पे सारे ऑल SSC एग्जाम्स के, ऑल SSC, ऑल SSC एग्जाम्स के आपको प्री और मेंस के यहाँ पे मॉक्स आपको मिल जाते हैं, और जितने भी आगे नए न्यू मॉक्स आते जाएंगे सारी चीज़ें आपको इसमें मिलती जाएंगी। मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट के लिए कोड इस्तेमाल आप करिए सौरभ, ठीक है। लाइक करिए वीडियो को, कमेंट करके जरूर बताइए वीडियो कैसी लगी और आपका कौन सा चैप्टर आपको टफ लगता है, और आपको जो चैप्टर टफ लगता है उस चैप्टर के बारे में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे उस चैप्टर का आपको वहां पे काम तमाम करना है, कैसे आपको प्रिपरेशन करनी है उस चैप्टर की, ठीक है, कैसे मैं उस चैप्टर की प्रिपरेशन कराऊं ताकि वो आसान हो जाए, ठीक है। और आप तैयारी कर रहे हैं कि नहीं, मॉक्स लगा रहे हैं कि नहीं, सारी चीज़ें कमेंट में बताओ, शेयर करो और सब्सक्राइब कर लो OLIVEBOARD ssc चैनल को। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए ख्याल रखिए, take care, bye bye and have a nice day guys.